शरीर में ऑक्सिजन की कमी हो जाना कई रोगों को कारण बन सकता है ऑक्सिजन का इस्तर कम होने पर सबसे ज़्यादा और सबसे बुरा असर हमारी रोफ प्रतितोदफ छंता पर पर परता है इस इस्तती में कई तरह के वाईरस और बेक्टिरिया हमारे सरीर पर हावी हो सकते हैं सरीर में आक्सिजन की कमी होने का अर्थ है कि सरीर को अपनी नेमे त्रियाओं को सुचारी गूप से चलाने के लिए जिदनी मात्रा में अक्सीजन चाहिए उतनी मात्रा में अक्सीजन का ना मिल पाना जब शरीर में अक्सीजन की कमी होती है तो सबसे पहले रेक्टी को ठकान मेशूस होती है सास लेने में दिक्कत होने लगती है या सास पुलने लगती है इसके बाद सरीर में रक्त प्रवा की गती भीमी हो जाती है इससे ठकान और गज़ाड बढ़ जाती है यदि सरीर में उक्सिजन की मात्रा बहुत कम हो जाए तो बेन हेमरेज या हाट अटेक की स्थथी बन जाती है सुगर के रोगियों में जिदी ऑक्सिजन की कमी हो जाए तो उनकी सुगर अचानक बहुत अधिक बढ़ सकती है जो एक जानलेवा इस तदी हो सकती है सरीर में ऑक्सिजन की कमी के कई कारण होते है जो वेक्ति की लाइफ इस्टाइल पर निभर करते है जो लोग बहुत अधिक आलत से भरपूर जीवन सिली जीते है यानि फिजिकल एक्टिविटी नहीं करते उनके सरीर में आइरन की मात्रा कम होती है अगर वे लंबे समय तक इसी तरह का भोजन लेते रहे तो उनके सरीर में ऑक्सीजन की कमी वो सकती है क्योंकि फेपड़ो सहीद पुरे सरीर में ऑक्सीजन का प्रफा करने में आईरन महत्वकून दुनिकान भाता है यह सही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए और बेल आईकून को भी तबा देज्ए है की इसे वीडियो आपको मिलते रहें यह वीडियो देखने के लिए आपका बहुत तो धन्यवादगान आई है कि आई है कि आई है कि आई है